दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि CISF में कांस्टेबल पद के लिए 2022 की वैकेंसी आ चुकी है। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो इसकी हमने Full Information की वीडियो बना दी है, आपको उसका लिंक हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमने उस वीडियो में CISF से रिलेटेड Full Information दे रखी है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें और अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इसका फॉर्म ज़रूर भरें। दोस्तों, अगर आपने बारहवीं पास कर रखी है साइंस से तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। तो साथियों, इस वीडियो में आज मैं आपको इसके एग्ज़ाम सिलेबस और पेपर पैटर्न के बारे में बताऊंगा। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि इसमें पहले फिजिकल होगा या फिर लिखित परीक्षा होगी और इसका जो एग्ज़ाम होगा वो कब होगा। इन सभी की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और इस एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग रहेगी या फिर नहीं रहेगी, आपका पेपर कितने नंबर का होता है, कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं, इन सभी की जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो साथियों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, आते हैं अपने सीधे पॉइंट पर। तो दोस्तों, ये जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है इसका Official Notification है। अगर आप इसको रीड करना चाहते हैं तो इसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से इसको जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला सवाल लेते हैं कि इसमें सबसे पहले फिजिकल होगा या फिर लिखित परीक्षा होगी। तो यहाँ पर मैं आपको इस बात को क्लियर बता देता हूँ कि यहाँ पर सबसे पहले आपका फिजिकल होगा और फिजिकल की वीडियो भी हमने बना रखी है, आपको इस वीडियो में फिजिकल की Full Information मिल जाएगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं फिजिकल के बाद यहाँ पर जो कैंडिडेट फिजिकल पास कर लेंगे फिर उनको एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर जो आपका एग्ज़ाम होगा वो फिजिकल के बाद ही होगा और जो फिजिकल होंगे वो दो महीने बाद होंगे। ऑनलाइन फॉर्म भरने के कम से कम दो महीने बाद ही होंगे, उससे पहले तो होने वाले नहीं हैं। और फिजिकल होने के कम से कम एक महीने बाद ही आपका एग्ज़ाम होता है। तो साथियों, आपके एग्ज़ाम में अभी बहुत टाइम है, यहाँ पर कोई भी फिक्स नहीं है कि आपका एग्ज़ाम कब होगा, लेकिन इसका सिलेबस और पेपर पैटर्न बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसकी शुरू से ही तैयारी आपको लेकर चलनी होगी। क्योंकि फिजिकल तो ज़्यादातर कैंडिडेट्स पास कर लेते हैं इसका, लेकिन मेन होता है इसका रिटन एग्ज़ाम यानी कि लिखित परीक्षा। ज़्यादातर कैंडिडेट्स इसके लिखित परीक्षा में ही बाहर होते हैं, इसलिए आपको इसकी शुरू से ही तैयारी लेकर चलनी है अगर CISF को आपको ज्वाइन करना है तो। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं इसके सिलेबस के बारे में। दोस्तों, इसकी लिखित परीक्षा के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दे रखी है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपकी जो लिखित परीक्षा होगी वो ओ एम आर बेस्ड होगी, यानी कि आपको चार विकल्प मिलेंगे और उसमें से एक सही विकल्प पर आपको टिक लगाना है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। और साथ ही इसमें बताया हुआ है कि आपको सौ क्वेश्चंस आएंगे जो कि एक एक नंबर के होंगे, टोटल सौ नंबर के ही आपके क्वेश्चन होंगे। और आपके जो सब्जेक्ट आएंगे एग्जाम में वो चार पार्ट में डिवाइड होगा। पहला पार्ट होगा रीजनिंग का, दूसरा होगा जीके यानी जनरल नॉलेज का, और तीसरा होगा मैथ का, और चौथा पार्ट होगा इंग्लिश या फिर हिंदी लैंग्वेज। इसमें से कोई एक का आपको चूज करना होगा।
तो दोस्तों यहाँ पर जीके जो आएगी वो 25 नंबर की होगी, 25 क्वेश्चन इसके फिक्स हैं। ऐसे ही रीजनिंग में भी 25 नंबर आएंगे, 25 क्वेश्चन होंगे। मैथ के भी 25 क्वेश्चन आएंगे जो 25 नंबर के ही होंगे। और आपको इंग्लिश या फिर हिंदी सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट के 25 क्वेश्चन करने होंगे, वो भी आपके 25 नंबर के ही होंगे। और 100 क्वेश्चन को करने के लिए आपको टोटल 120 मिनट का टाइम दिया जाएगा। तो इस तरह से इसका पेपर पैटर्न रहेगा। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसका पीईटी और पीएसटी होने के बाद ही आपका ये पेपर लिया जाएगा। और ये आपका कंप्यूटर बेस्ड भी हो सकता है और ओएमआर ऑफलाइन भी हो सकता है, यानी कि ऑनलाइन भी हो सकता है और ऑफलाइन भी एग्जाम आपका लिया जा सकता है। यहाँ पर साफ-साफ बताया हुआ है। इसके साथ ही दोस्तों ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे, यानी कि ट्वेल्थ लेवल यहाँ पर रहने वाला है एग्जाम का। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप डिफेंस में किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे NDA, navy, CDS, air force या फिर कोस्ट गार्ड, तो ऐसी सभी कैंडिडेट्स के लिए Unacademy पर एक बहुत बढ़िया बेहतरीन ऑफर चल रहा है। तो देखते हैं ये ऑफर क्या है। दोस्तों अगर आप Airforce एक्स ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं तो Airforce एक्स ग्रुप के कैंडिडेट्स के लिए Unacademy पर 2 फरवरी से एक न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है और ये आपका 2 अप्रैल तक चलेगा। तो दोस्तों अगर आप Airforce एक्स ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करें। इसके साथ ही यहाँ पर अगर आप NDA की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर NDA के कैंडिडेट्स के लिए भी एक न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, ये भी आपका 2 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आप NDA की तैयारी कर रहे हैं, आप 2022 में NDA में अपना सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर 60 डेज में पूरा कोर्स आपको कंप्लीट कराया जाएगा। सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाया जाएगा। ये 31 मार्च तक आपका चलने वाला है। तो दोस्तों अगर आप NDA की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे रेफरल कोड का यूज़ करके इनको परचेज़ करते हैं तो आपको पूरे 10% का डिस्काउंट और मिलेगा इस पर। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों इनका लिंक हमने आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से जाकर इनको परचेज़ कर सकते हैं। और एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि जब भी आप इनको परचेज़ करें तो आप हमारे रेफरल कोड का ही यूज़ करें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इससे आपको 10% का और डिस्काउंट मिलेगा। और इसके साथ ही यहाँ पर एक बात और बता दूं कि यहाँ पर Unacademy पर 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन मिलता है, 24 मंथ का मिलता है और 6 मंथ का भी यहाँ पर सब्सक्रिप्शन दिया जाता है। तो आप यहाँ पर सब्सक्रिप्शन इसका ले सकते हैं और अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं और अपने सिलेक्शन को पक्का कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने इसका पेपर पैटर्न के बारे में आपको Full Information दे दी है। तो अब बात करते हैं इसमें नेगेटिव मार्किंग की। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में नेगेटिव मार्किंग से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी है। इसका मतलब ये है कि इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, बिना नेगेटिव मार्किंग का ये एग्जाम आपका रहने वाला है। तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट आपके लिए है।
तो साथियों, इस वीडियो में हमने आपको पूरी जानकारी इसके सिलेबस के बारे में दे दी है और अगर आप चाहते हैं कि इसका टॉपिक वाइज हम सिलेबस आपको प्रोवाइड करवाएं तो इसके बारे में आप हमें कमेंट में बता दीजिएगा। अगर आप चाहेंगे तो हम इसका टॉपिक वाइज सिलेबस भी आपको प्रोवाइड करवा देंगे। तो साथियों, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक तो बनता है और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।